दोस्तों, सर्दी का मौसम चल रहा है और सर्दी के मौसम में सभी दोस्त अपने दोस्तों के शादी में जाने का प्रयास कर रहे होंगे, कह रहे होंगे कि हम इस बार इनकी शादी में जरूर जाएंगे। लेकिन क्या आज तक आपने सुना है कि एक दूल्हा के साथ दो दो दुल्हन ने सात फेरे लिए हो? शायद नहीं। तो मैं बताने जा रहा हूं राजस्थान की सबसे बड़ी खबर, जहां एक दुल्हे ने दो दुल्हन के साथ सात फेरे लेकर के पूरे देश में तहलका मचा दिया है, पूरे विश्व के लोगों को चौंका दिया है। अब नमस्कार, मैं हूं सत्यानंद स्वामी और आप देख रहे हैं Satyaa Express. दोस्तों, आजकल सबको छेना की मिठाई जरूर पसंद आ रही होगी, क्योंकि सभी लोग अपने दोस्तों की शादी में जा रहे होंगे और सोच रहे होंगे कि आज इस बार मुझे एक मिठाई नहीं बल्कि दो दो मिठाई मिलनी चाहिए। सब सोच रहे हैं। और इतना ही नहीं, शादी होने के बाद कह रहे हैं कि भैया इस बार हमें पार्टी जरूर देना। लेकिन जिनकी शादी हो रही है, जिनके शादी में वो जा रहे हैं, बस एक ही दुल्हन ला पा रहे होंगे। लेकिन राजस्थान की शादी से सभी लोग हैरान हैं कि एक दूल्हा दो दुल्हन से शादी कैसे कर सकता है। राजस्थान के बांसवाड़ा जिले के अंबादरा गांव का एक युवक नरेश, जो राजस्थान में ही रह करके प्राइवेट जॉब करता था, यानी कह लें मजदूरी करता था। मजदूरी करते करते उसकी नजर दो लड़कियों पे जा लड़ी, एक लड़की रेखा और दूसरी लड़की अनीता। दोनों लड़कियों से धीरे धीरे प्यार करता रहा, बात करता रहा। बात करते करते उन दोनों में प्यार इतना गहरा हो गया कि एक दूसरे के साथ जीने और मरने की कस्में खाने लगे। लेकिन कहते हैं कि एक लड़का एक लड़की के साथ ही जी मर के जीने मरने की कस्में खाएगा, लेकिन नरेश नाम का जो युवक है एक के साथ नहीं बल्कि दो लड़कियों रेखा और अनीता, अनीता के साथ जीने और मरने की कसम खा रहा। दोनों चाहती थी कि हम नरेश से शादी कर लें और नरेश चाहता था कि हम दोनों से शादी कर लें, लेकिन बात कैसे बन पाएगी? आप ही बताइएगा कि आपके इलाके में अगर कोई लड़का कह ले कि हमें दो दुल्हन चाहिए तो क्या कोई राजी होगा? लेकिन नहीं, यहाँ की कहानी तो कुछ और ही थी। यहाँ दोनों लड़कियों के परिवारों को मनाया गया कि क्या आप इस नरेश से दोनों बेटियों की शादी करेंगे, यानी रेखा की माँ बाप से पूछा गया कि क्या अपनी बेटी की शादी और नरेश से करेंगे, क्योंकि नरेश अनीता नाम की लड़की से शादी करने जा रहा है। कुछ पल के लिए लोग हैरान तो हुए, लेकिन कहे कि जिसमें बेटी हमारी रजामंदी है उसी में हम इसकी शादी जरूर कराएंगे। बाद में एक ही मंडप सजता है, एक ही मंडप में एक दुल्हा आता है, दो दुल्हन आती है। बीच में जिस तरह से आप देख पा रहे हैं, बीच में बीच में नरेश और अगल बगल रेखा और अनीता।
समय के अनुसार सब कार्य होता गया, यानी जो होता है जैसे परछन, परछावन के बाद अलग अलग मंडप के कार्य, जयमाल पे दो दुल्हन। अब सब लोग फिर भी खुश थे कि चलो कम से कम ये नया हो रहा है। ये शादी सिर्फ और सिर्फ दिखावा नहीं थी, बल्कि एक चर्चा का विषय बना हुई थी। राजस्थान में दो लड़कियों के साथ एक युवक नरेश शादी करके खुश है और आज अपने जीवन बिता रहा है। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइए। शुक्रिया।